नमस्कार, Bhiwani Hulchal में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं धर्मेन्द्र जिंदल, जो Bhiwani बीजेपी के जिला उपाध्यक्ष हैं। धर्मेंद्र जी, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद राजकुमार जी।
धर्मेंद्र जी बिजनेसमैन भी हैं और पॉलिटिशियन भी। धर्मेंद्र जी, दोनों काम कैसे कर लेते हैं आप?
देखिए, जब आप समाज के लिए, देश के लिए कुछ करना चाहते हैं तो आपको अपने दैनिक जीवन में सामंजस्य बिठाना पड़ता है। वही सामंजस्य मुझे भी बैठाना पड़ता है कि मेरा व्यवसाय भी ठीक चले, क्योंकि वो आजीविका का साधन है, और मैं राजनीति और देश के लिए भी समय दे पाऊँ, क्योंकि वो भी बहुत ज़रूरी है।
आपके बारे में एक चर्चा है आपके दोस्तों में और आपकी टोली में कि धर्मेंद्र जी दिखाते कम हैं, काम ज़्यादा करते हैं। ऐसा ही आपने लोकसभा चुनाव में भी किया। आपको जो जिम्मेदारी मिली उसके बारे में क्या कहना है आपका?
राजकुमार जी, मैं संगठन से लगभग तीन चार साल पहले भाजपा में आया।
जी।
तब से लेकर आज तक पार्टी ने जो भी कार्य मेरे को दिया, जो भी जिम्मेवारी दी, मैंने कोशिश की कि उसको शिद्दत से निभाऊं। सबसे पहले बात करूं तो नगर परिषद के जो चुनाव हुए उसमें दो वार्डों की जिम्मेवारी मेरे को दी गई और जनता के सहयोग से हम दोनों वार्ड जीतने में कामयाब रहे। उसके बाद Bhiwani विधानसभा का संयोजक मुझे बनाया गया। बूथ सशक्तिकरण का एक कार्यक्रम चलता है पार्टी का, जिसमें हम शक्ति केंद्र का गठन, पन्ना प्रमुख का गठन करते हैं। उसमें भी कार्यकर्ताओं के उत्साह के फलस्वरूप मुझे कामयाबी मिली, पार्टी को कामयाबी मिली। और मेरे काम को देखते हुए पार्टी ने लोकसभा चुनाव 2024 में मुझे Bhiwani विधानसभा के संयोजक के नाते दायित्व दिया। तो मेरा प्रयास था कि हमारी पार्टी को ज़्यादा से ज़्यादा मतों से Bhiwani विधानसभा से विजयी बनाएं और कार्यकर्ताओं की मेहनत और Bhiwani की जनता ने हमारे को भरपूर प्यार दिया। और नौ लोकसभा क्षेत्र जो Bhiwani महेंद्रगढ़ लोकसभा में आते हैं, उन नौ के नौ विधानसभा में सबसे ज़्यादा मतों से हम विजयी हुए। ये सभी कार्यकर्ताओं की मेहनत और Bhiwani की जनता के फलस्वरूप हुआ।
आप और आपका पूरा परिवार, जी हाँ मैं कहूँगा शायद पूरा परिवार आरएसएस से जुड़ा है, तो क्या कहेंगे इस बारे में? काफ़ी लंबे समय से आप आरएसएस से जुड़े हैं या उसके विभिन्न संगठनों से?
राजकुमार जी, अगर मैं आपने एक सामाजिक सेवा का प्रश्न लिया है अगर मैं सामाजिक सेवा की शुरुआत करूं तो हम जब गांव में रहते थे तो हमारे दादाजी से ये हमारे को गुण मिला।
जी,
हमारे दादाजी ने गांव में भी समाज के लिए कुओं का निर्माण है, धर्मशाला का निर्माण है, ऐसे कार्य किए। और जब हम Bhiwani आए तो बचपन से मैं कहूँ कि मैं शायद पाँच चार साल का रहा हूँ जब मैं एक खेलने के नाते से हम शाखा में जुड़े। तो उसके बाद ये परंपरा पूरे परिवार में हमारे रही। लगभग पूरा परिवार हमारा आरएसएस से रिलेटेड है, आप जानते हैं। विभिन्न संगठनों में काम किया, वो संघ से जितने भी विभिन्न क्षेत्र जुड़े हुए हैं सभी में मैंने काम किया। वनवासी कल्याण आश्रम में लंबे समय तक काम किया, बजरंग दल है, विश्व हिंदू परिषद है, और ये परंपरा हमारी आगे भी चल पड़ी है। दोनों बेटे हैं, वो भी हमारे स्वयंसेवक हैं, हमारे बड़े भाई भी स्वयंसेवक हैं। तो ये एक समाज सेवा लगभग आप कह सकते हैं कि हमारे परिवार की एक परंपरा है।
तो एकदम संघ से आपका बीजेपी में आना हुआ, क्या कारण रहा?
राजकुमार जी, मैं उन्नीस सौ पचानवे छियानवे में वेस्ट कॉलेज में मैंने छात्र संघ का चुनाव लड़ा सचिव का, उसमें मेरे को विजय भी प्राप्त हुई।
जी।
उसके बाद मैं कुछ समय तक एक योजना में युवा मोर्चा का मंडल महामंत्री भी रहा। तो राजनीति क्षेत्र में था, तो संगठन ने कहा कि आप दूसरे संगठन में आइए, तो मैं दूसरे संगठनों में चला गया। संगठन सर्वोपरि है। अब इस संगठन की इच्छा, मैंने अपनी इच्छा संगठन को बताई वनवासी कल्याण आश्रम में कार्य करते करते कि जी मेरा राजनीति क्षेत्र में मेरा मन है। संगठन ने कहा जहाँ आपका मन है, जहाँ कार्यकर्ता का मन होता है वहाँ कार्यकर्ता अच्छा काम करेगा, ऐसे संगठन की सोच है। तो उन्होंने मेरे मन की रखी और मैं फिर राजनीति क्षेत्र में आया।
लोकसभा चुनाव में जिस तरह से आपने काम किया, ऐसा नहीं लगता कि आप खुद के लिए विधानसभा चुनाव की तैयारी कर रहे हैं?
राजकुमार जी, मैंने वो काम किया जो संगठन ने मुझे दिया या पार्टी ने मुझे जो काम कहा मैंने वो किया। मैं ये नहीं देखता कि क्या काम छोटा है क्या बड़ा है, मेरे लिए पार्टी का आदेश सर्वोपरि है। पार्टी जो भी आदेश करेगी, किसी भी प्रकार का आदेश, आज पार्टी कहेगी कि आपको कार्यालय संभालना है, मैं कार्यालय संभालूंगा, जो भी काम पार्टी कहेगी मैं वो करूंगा। वो चाहे चुनाव लड़ने का है, चुनाव लड़वाने का है, चुनाव में काम करने का है, पार्टी का आदेश सर्वोपरि।
लेकिन जिस हिसाब से, जिस तरह से आप कार्य कर रहे हैं शहर में, तो ऐसा कहीं ना कहीं लगता है कि आप विधानसभा चुनाव की तैयारी कर रहे हैं।
राजकुमार जी देखो, समाज सेवा एक काम करना है मेरा, उस समाज सेवा के कार्य को आप राजनीति क्षेत्र से भी जोड़ सकते हैं, क्योंकि हमारी पार्टी सेवा प्रथम चलती है, राष्ट्र प्रथम सेवा हमारे लिए पहले है, राजनीति हमारे लिए बाद में है।
जी।
तो उसमें आप पत्रकार, आप कुछ भी देख सकते हैं, लेकिन मेरे लिए पार्टी का सर्व, आदेश सर्वोपरि है। वो जो भी आदेश करेंगे मैं वो कार्य करूंगा।
अब बात करें बीजेपी की, तो हरियाणा में 10 से 5 सीटों पर आ गए लोकसभा में, क्या कहेंगे इस पर?
अलग अलग कारण होते हैं राजकुमार जी, ये प्रदेश का मामला है, मैं इतना बड़ा उसमें कोई टिप्पणी नहीं कर सकता। कई कारण होते हैं कि आप वो रिजल्ट नहीं ला पाते, तो वे अलग अलग कारण, उनकी समीक्षा पार्टी लेवल पर हो चुकी है, प्रदेश लेवल पर हो चुकी है। उन जो कमियां रहीं उनको हम इस विधानसभा चुनाव में दूर करने का प्रयास करेंगे और करेंगे। और विधानसभा में पूर्ण बहुमत से तीसरी बार भाजपा की सरकार आप लोगों के सहयोग से, Bhiwani हरियाणा की जनता के सहयोग से बनेगी।
देखिए धर्मेंद्र जी, बात करते हैं Bhiwani की, हम स्टेट को छोड़ते हैं, Bhiwani में पीने के पानी के क्या हालात हैं? कुछ जगह पानी नहीं है, काफी जगह, और जहां है वहां काला पानी है, क्या कहेंगे आप इस बारे में?
पीने के पानी की जो समस्या उस पर काफ़ी काम हुआ है। अमृत योजना के तहत बाहरी कॉलोनियों में भी नई लाइनें डली हैं। अंदर का जो शहर है हमारा, उसकी भौगोलिक संरचना ऐसी है कि वो थोड़ी सी डिफ़िकल्ट सी है, मैं मानता हूँ।
उसमें बहुत सी लाइनें बदल दी गई हैं या आने वाले समय में बदल दी जाएंगी। उन पर काफ़ी काम हो रहा है और हो भी चुका है। तो मैं मानता हूं कि आने वाले छः महीने में अगर इसी तरह से काम चला तो स्वच्छ और साफ पानी पूरे Bhiwani को पीने को मिलेगा।
देखिए, आपने कहा छः महीने, लेकिन दस साल से आपकी सरकार है, स्टेट में भी और सेंटर में। दस साल में हालात नहीं सुधार पाए आपके विधायक भी और एमपी भी, अब छः महीने में क्या करेंगे?
राजकुमार जी, ऐसा नहीं कि हालात सुधरे नहीं हैं। अगर आप देखेंगे तो पहले शहर में जहां पानी काफ़ी समय तक खड़ा रहता था बरसात का, अब एक दो घंटे में सारा पानी साफ निकल जाता है। पिछले दस सालों में अगर हम देखेंगे तो शहर की जनसंख्या भी लगभग डेढ़ गुना या दो गुना हो गई है। उसी गति से काम भी हो रहे हैं। बाहरी कॉलोनियों में शायद ऐसा कोई सा एरिया नहीं होगा कि जहां पानी की पीने की सप्लाई ना जाती हो या सीवरेज ना डले हों। ये उन्हीं कामों का नतीजा कि काम हो रहे हैं। कुछ ऐसी जगह हैं जहां पर काम होने की और आवश्यकता वहां भी हो रहा है और हो जाएगा।
सड़कों के हालात भी बहुत अच्छे नहीं हैं। शहर की पोश कॉलोनियों में सड़कें इतनी बुरी हालत में है, जर्जर हालत में है, जिनका बयान करना भी मुश्किल है।
राजकुमार जी, दस साल का जो कांग्रेस का शासन रहा वो Bhiwani के लिए बड़ा, मैं कहता हूँ कि दुर्भाग्यपूर्ण कार्यकाल था। हम खरक गांव से आगे जाते थे तो हाईवे शुरू हो जाते थे और Bhiwani एक अपेक्षित क्षेत्र की तरह दस साल के कांग्रेस के शासनकाल में रहा। आज आप देखोगे तो Bhiwani के चारों तरफ बाईपास बन रहे हैं। आज Bhiwani को छूते हुए या Bhiwani के अंदर से लगभग चार नेशनल हाईवे गुजर रहे हैं। एक सौ बावन डी Bhiwani जिले के ही अंदर आता है, जो हमारे लिए गर्व का विषय है। आंतरिक कॉलोनियों में और अंदर का जो शहर है उसमें बहुत सी गलियां सीसी की या सीसी ब्लॉक्स की और जहां तारकोल की ये सड़क की आवश्यकता वहां बन रही है। आप देखेंगे बहुत सी सड़कें रबड़ की भी बनी हैं। धीरे धीरे उन पर भी मानसून के बाद और गति से काम होके उनका भी समस्या का समाधान हो जाएगा।
काफ़ी आपके नेता बीजेपी के हैं जो टिकट की दौड़ में शामिल हैं, क्या कहेंगे उनके बारे में?
राजकुमार जी, एक परिवार है भारतीय जनता पार्टी, हम सारे एक परिवार का हिस्सा हैं।
जी।
सभी अपने परिवार के तरह से अपना अपना प्रयास कर रहे हैं। हमारा उम्मीदवार कमल का फूल होगा, हम सभी उसके लिए काम करेंगे, चाहे वो कोई भी हो।
चलिए, उपाध्यक्ष रहते समय आप क्या हालात सुधार पाएंगे Bhiwani के, चाहे समस्या बिजली, पानी, सीवर, सड़कें हो, कितना प्रयास करेंगे आप Bhiwani के लोगों के लिए?
मैं अपने स्तर पर जो प्रयास कर सकता हूँ, अभी मैं जनसंपर्क पे भी जाता हूँ तो जहाँ जो समस्या पता लगती है अधिकारियों से बात करके उनका समाधान का प्रयास भी करते हैं। कुछ समस्याएं हाथों हाथ समाधान हो भी जाता है, कुछ समस्याएं ऐसी व्यवहारिक समस्याएं कि उनमें समय लगता है। मेरा जहाँ भी मेरे पास कोई बात आती है तो मैं उसका प्रयास पूर्णतः करता हूँ।
तीन योजना से विधायक हैं घनश्याम सराफ, क्या इस बार उनको टिकट मिलेगी या कटेगी, क्या कहेंगे?
ये मेरा विषय नहीं है राजकुमार जी, ये पार्टी का निर्णय है कि पार्टी किसको टिकट देगी किसको नहीं देगी। हाँ, इतना ज़रूर है कि पार्टी जिसको भी टिकट देगी, भारतीय जनता पार्टी का छोटे से छोटा कार्यकर्ता और बड़े से बड़ा कार्यकर्ता उसको जिताने के लिए काम करेगा।
धन्यवाद। ये थे धर्मेंद्र जिंदल जी, जिन्होंने सवालों के बाखूबी जवाब दिए। हम मिलेंगे जल्द ही एक नई शख्सियत के साथ। आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, धन्यवाद धर्मेंद्र जी।
धन्यवाद राजकुमार।